हेलो दोस्त, Virtuous चैनल में आपका स्वागत है। IBPS PO mains का एग्जाम और हो चुका है 2022 का, और अब जिन भी बच्चों का एग्जाम हुआ है और जो भी कट ऑफ के प्रेडिक्शंस, तो उनके मन में एक क्यूरियोसिटी रहती है कि उस कट ऑफ से कितने मार्क्स अगर ज़्यादा आए तो सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी ठीक ठाक रहती। तो आज का सेशन इसी पे है और साथ ही इस चीज़ को भी डिस्कस करेंगे कि इस साल मेंस की जो कट ऑफ है वो डेफिनेटली लास्ट ईयर से कम है। ये जो प्रेडिक्शंस हैं वो सभी पे वही 65 टू 70 के बीच के ही प्रेडिक्शन ज़्यादा आ रहे हैं और आप लोगों से जो रिव्यू मिल रहा है उसके अकॉर्डिंग भी डेफिनेटली गिरेगा। तो क्या इसमें मेंस के मार्क्स से गिर गए तो इससे interview का रोल और इम्पोर्टेंट हो जाएगा। तो पूरा देखेंगे, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको डेफिनेटली इससे कुछ फायदा मिलेगा एनालाइज करने में कि इन कट ऑफ अगर मेंस की डाउन रहती है तो उसका क्या रो, क्या रोल रहेगा ओवरऑल सिलेक्शन के लिए, और साथ ही अगर आपका एवरेज interview होता है तो कितने मार्क्स आपको कट ऑफ से ज़्यादा की ज़रूरत है। देखिए, इसका देखने के लिए अपने सबसे पहले लास्ट ईयर के कट ऑफ पर जाए, IBPS PO 2021, IBPS PO 2021 में क्या सीन था देखिए। अगर अपने अनरिजर्व का देखें तो मेंस में जो ये मेंस है ये आपका आउट ऑफ कितना है 225, भी 200 आपके ऑब्जेक्टिव के 25 डिस्क्रिप्टिव, टोटल 225 में से ये मार्क्स, राइट। और फाइनल मार्क्स हैं ये आउट ऑफ 100 है। इसमें 80% जो वेटेज वो है आपका रिटर्न का और 20% वेटेज है वो है आपका interview, राइट। ये आई थिंक सभी को पता है। तो अगर अपने मेंस का देखें 80.75 वाला जो बच्चा जस्ट जिसने मेंस क्रैक किया, क्या उसकी पॉसिबिलिटी है सिलेक्शन की? तो 80.75 वाला जो बच्चा है उसका वेटेड स्कोर कितना हुआ भाई? ये जो भी आपका स्कोर है इसको आप 2.25 से भाई पहले 100 पे लाओगे, 100 पे लाने के लिए जो भी स्कोर है जैसे 80.75 ही है तो इसको क्या करोगे 2.25 से डिवाइड करोगे तो ये 100 पे हो गया। और 100 पे फिर आपका वेटेड स्कोर कितने पे लेके जाना है आपको, उसका 80%, तो 80% है तो उसको फोर बाई फाइव से और मल्टीप्लाई कर दो। तो ये जो फैक्टर है आपका ये वाला, ये आएगा आपका पॉइंट थ्री फाइव फाइव। मतलब अगर आप one upon two point two five और इसको भी आप अगर फोर बाई फाइव से मल्टीप्लाई करते हो तो ये पॉइंट थ्री फाइव फाइव आएगा। तो जो भी स्कोर है, जैसे ये एटी पॉइंट सेवन फाइव है, इसको अगर मैं पॉइंट थ्री फाइव फाइव से मल्टीप्लाई कर लूँ तो ये वेटेड स्कोर हो गया रिटर्न। तो अगर मैं इसको करके देखूं तो eighty point seven five into point three five five, ये हुआ आपका twenty eight point six seven. Twenty eight point six seven इस बच्चे को जो बिल्कुल बॉर्डर पे था, जस्ट कट ऑफ क्रैक किया है, उसको वेटेड इतना मिला। और उसको सिलेक्शन के लिए कितना चाहिए था, 47। तो अब उसको interview में कितने मार्क्स चाहिए, 47 माइनस twenty eight point six seven. तो इसमें से अगर मैं 47 माइनस कर दूं तो उसको नंबर चाहिए 18.33। बट ये 18.33 क्या है, ये है weighted score, weighted score of interview. और interview का आपका कितना है, 20%। मान लो 100 का आपका interview है तो उसको 0.2 से मल्टीप्लाई कर दो, या जो वेटेड रिक्वायर्ड है इसको इंटू फाइव कर दो, वो आउट ऑफ 100 आपको चाहिए। तो अठारह पंजो नब्बे, करीब करीब साढ़े इक्यानवे, नाइन्टी वन पॉइंट फाइव या नाइन्टी वन पॉइंट फाइव परसेंट कर लो, ले वो पचास का हो सौ का हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब नाइन्टी वन पॉइंट फाइव परसेंट अगर वो स्कोर करे interview में तो सिलेक्शन इसका भी पॉसिबल है। आसान नहीं है, श्योर है, बट ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है। इम्पॉसिबल नहीं है, but next to impossible, but है वो नजदीक, राइट। अब अपने देखें कि जिस बच्चे ने, जिस बच्चे ने 47 मार्क्स स्कोर किए, राइट, 47 मार्क्स स्कोर किए और उसका interview ये मान के चलिए कि ठीक हुआ, मतलब एवरेज नहीं, एवरेज से आप आओ, और उसके 70% मार्क्स उसने interview में उसको 70% मार्क्स मिले, तो वेटेड स्कोर कितना हो गया भाई 70% का, पॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर लो, 14 मार्क्स, तो 14 मार्क्स उसको मिले, 14 मार्क्स उसको मिले, तो 47 में से 14 तो उसको मिल गए यहां से interview में। अब उसको रिटर्न में क्या चाहिए भाई, 47 में से ये घटाओगे तो 33 I think, ये 33 हुआ वेटेड स्कोर। तो अब उसको मार्क्स कितने चाहिए, 33 बाई पॉइंट थ्री फाइव फाइव, तो यहाँ कितने चाहिए भाई उसको, 33 को अगर मैं डिवाइड करता हूँ पॉइंट थ्री फाइव फाइव से तो ये आ रहा है ninety two point nine six, ninety two point nine six.
तो उसको कितने ज़्यादा चाहिए? करीब करीब 80 और 12 12 मार्क्स 12 मार्क्स से प्लस अगर हो तो उसके अच्छी interview मतलब आउटस्टैंडिंग नहीं है। 80 परसेंट मार्क्स खूब बच्चों के आ जाते हैं, लेकिन अच्छी interview अगर उसकी ठीक चली गई 70 परसेंट मार्क्स अगर वो स्कोर करता है तो 12 मार्क्स कट ऑफ़ से उसको ऊपर चाहिए राइट तो आप जैसी भी interview जैसे 60 परसेंट वाली है तो आप उसका भी निकाल सकते हैं सब राइट अब इस साल जैसे कट ऑफ़ डाउन रहेगी तो उसका interview में रोल ज़्यादा क्या रहेगा इसको देखने के लिए अपने ये देख लें कि भाई जैसे ये 80.75 थी, अगर मैं ओबीसी का देखूँ, ये 75.75 है। अब यही चीज़ अपने इसमें अप्लाई करते हैं। तो यहाँ विंडो कितनी है भाई? यहाँ देखिए, जो कट ऑफ़ है, जो जस्ट क्रैक की है, उसको रिक्वायर्ड थे 91.5 परसेंट interview यहाँ अगर मैं देखूँ यही आ, इसको मैंने इरेज कर। अब ओबीसी का देखिए, जिस बच्चे ने जस्ट क्रैक किया उसको मार्क्स मिले 75.75 रिटर्न में आउट ऑफ़ 225 तो वेटेड स्कोर ऑफ़ रिटर्न कितना हो गया अभी इसका? रिटर्न का अगर मैं वेटेड स्कोर देखूँ तो 75.75 इंटू पॉइंट थ्री फाइव फाइव factor से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ये अगर मैं देखूँ तो 75.75 इंटू पॉइंट थ्री फाइव फाइव ये हो गया छब्बीस पॉइंट नवासी twenty six point eight nine इस बच्चे को यहाँ से मिले। अब सिलेक्शन है 44 पे, तो उसको क्या चाहिए? Weighted score of interview required, अगर इसको सेलेक्ट होना है तो इसको कितना चाहिए भाई? इसको चाहिए 44 माइनस ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट nine. तो अगर यहाँ मैं देखूँगा तो ये निकल के आता है आपका 17.1, 17.1 ये है वेटेड स्कोर। तो स्कोर परसेंटेज स्कोर अगर मैं देखूँ, percentage score in interview, interview में कितना हो गया अभी इसको 5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 85.5 परसेंट। तो आप वहाँ देखिए जो करीब 92 के आसपास था जनरल के लिए, वो अब रिक्वायर्ड हो गया 85.5। तो इससे क्या हुआ, जैसे ही आपकी कट ऑफ, ये कट ऑफ गिर रही थी पाँच मार्क्स के आसपास, और अगर कट ऑफ दस या पंद्रह नंबर गिर जाती है आपकी बात, ये अपने मान के चल रहे हैं कि टेन टू फिफ्टीन मार्क्स से अगर कट ऑफ गिर जाती है, एटलीस्ट टेन मार्क्स तो गिर ही रही है, तो ये अगर ये गिरेगी तो आपका interview का रोल बड़ा होगा। लेकिन जो बॉर्डर लाइन का बच्चा है और अगर उसकी interview बहुत अच्छी होगी तो उसकी सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी रहेगी। और अगर किसी के बॉर्डर से फाइव मार्क्स भी ज़्यादा हैं और interview उसकी अच्छी हुई है तो उसके सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी बढ़ेगी। लेकिन ये एक प्रिडिक्शन है प्रीवियस ट्रेंड्स पे। श्योर शॉट कुछ नहीं होता। अगर सभी बच्चों की प्रपोर्शनेट interview हुई तो डेफिनेटली सिलेक्शन ऊपर वालों का ही होगा, कोई बड़ा उलटफेर नहीं होगा, लेकिन ऐसा इन जनरल होता नहीं है। कई बार जिन बच्चों ने बहुत अच्छा स्कोर किया है, उनकी भी interview खराब हो जाती है। भाई, अब आपका किस टॉपिक पे कमांड है, उन लोगों ने क्या पूछ लिया, कोई पता नहीं लगता। कई बार interview बहुत अच्छे बच्चों के भी खराब हो जाती है, उलटफेर का शिकार हो जाते हैं। और जो बच्चे उतने अच्छे नहीं हैं या जिन्होंने उतना अच्छा स्कोर नहीं किया रिटर्न में, उनका भी सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन जितनी कट ऑफ़ कम रहेगी और उसमें पॉसिबिलिटी जो है सिलेक्शन की, या मैं कहूँ कि उसमें उलटफेर की या interview के रोल की, वैसे वैसे बढ़ती जाएगी। तो आज का सेशन इसी के लिए था कि जिन भी बच्चों ने पीओ मेंस का एग्ज़ाम दिया है और अगर वो जो भी कट ऑफ़ सर्कुलेट हो रही है उसके बॉर्डर पे भी है, तो अगर वो उनका interview बहुत अच्छा हुआ तो उनकी सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। और जो जो बच्चे ट्वेंटी प्लस मार्क्स प्लस हैं उससे, भाई मान लो जो आज एक्सपेक्ट कर रहा है कि मेरे नाइन्टी या नाइन्टी प्लस मार्क्स आ रहे हैं, तो वो तो ऑलमोस्ट श्योर शॉट ही होते हैं, उनके लिए कोई पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो आज का सेशन सिर्फ इसी के लिए था। That's all for today session. Have a nice day.